दोस्तों, लौंग एक प्रकार की कली होती है जिसे सुखाकर खाने में इस्तेमाल किया जाता है। भारत के कई घरों में लौंग को खाने और पेय पदार्थों में स्वाद और सुगंध बढ़ाने के लिए मसाले के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। वहीं आयुर्वेद में लौंग को कई रोगों की औषधि के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग किए जाने वाला भाग इसका फूल है, जिसे सुखाकर इसका इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेद में इसे बेहद असरदार जड़ी बूटी कहा जाता है, जो कि गले, फेफड़े, दांतों और कमजोरी संबंधित समस्याओं के लिए बेहद उपयोगी है। इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि रोज़ाना दो लौंग खाकर एक गिलास गर्म पानी पीने से कौन से ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं, साथ ही इससे कौन सी बीमारियां का इलाज किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, अगर आप सर्दी बुखार की किसी भी बीमारी से परेशान हैं तो आपको रात को सोते वक्त दूध में मिलाकर दो लौंग का सेवन करना है। लौंग का सेवन करने से आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी Immunity बहुत बढ़ती है। दोस्तों, किसी भी प्रकार की बीमारी से छुटकारा तभी पाया जा सकता है जब आपके शरीर में Immunity भरपूर मात्रा में हो। इसलिए आज के समय में जहां कोरोना जैसी बीमारी फैल रही है, जिससे बचने के लिए सिर्फ हाई Immunity ही आपकी मदद कर सकती है। इसलिए लौंग को आज से ही इस्तेमाल करना शुरू कर दें। दोस्तों, अगर आपके घर में किसी बच्चे की हाइट अचानक से रुक गई है तो आप परेशान ना हो। इसके लिए आप रात को सोते वक्त दो लौंग को एक चम्मच गुड़ के साथ एक गिलास दूध में मिलाकर इसे रोज़ाना रात में सोने से आधे घंटे पहले पीना है। इसकी मदद से हाइट बड़ी आसानी से बढ़ जाती है। दोस्तों, लौंग में प्रचुर मात्रा में फाइबर और अन्य तत्व मौजूद होते हैं। अगर आप रोज़ रात को सोते समय दो लौंग खाकर एक गिलास गुनगुना पानी पीते हैं तो इससे पेट संबंधित कई बीमारियां दूर हो जाती है, जिससे पेट दर्द, गैस, एसिडिटी, कब्ज जैसी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाती है। साथ ही इससे हड्डियों में होने वाला दर्द जड़ से खत्म हो जाता है। जोड़ों और घुटनों के दर्द से जल्द आराम पाने के लिए ये gharelu nuskha बेहद कारगर साबित होता है। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें, साथ ही शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, वंदे मातरम।